अधालो मैं उपासना शर्मा हूँ बेसिकली यहां पे आने की एक वज़ा है कि जो भी तुरी पूरा में हो रहा है वो कहीं न कहीं एंटी हुमन है उसको किसी धरम या जाथ से देखने की बजाए उसको इस सीज से देखें कि वो हुमानिटी को किस तरह से किल कर रहा है मैं एक हिंदू हूँ एक ब्रहामण लड़की हूँ लेकिन फिर भी मुझे इस सीज के लिए लिटरली शर्मिंद की महसूस हो रही है कि ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो सिर्फ और सिर्फ किसी का धरम देखकर और उसके साथ इतना साथा ब्रुटालिटी करते हैं हम लोग मौजूद हैं त्रीपुरा भवन के सामने यहां पर हो रहा है काफी बड़ा प्रोटेस्ट एक सिटिजन्स कॉल दिया गया था आज दिल्ली में त्रीपुरा में हो रही आंटी मुसलिम जो हिंसा चल रही है जो मस्जित तोड़े जा रहे हैं जो मुसलमानों की तोड़ा जा रहा है उसके खिलाफ यह प्रोटेस्ट आज दिल्ली में दिया गया था और सिटिजन्स ग्रूप्स ने इसका कॉल दिया था वहीं से हम आपको प्रोटेस्ट मार्च की रैली दिखा रहे हैं मुर्चा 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 मुर् जल से जल कानून बहाल हो जल से जल वहा पे महां पे जल से जल जल लोगन ओगर मैंटेन में आई है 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 बनांग बनाग में ये टोड़े डाउं है कि यहां पर है कि जो अभी ट्रीपुरा में हीशा हो रहा है अलप सभडार के खिलाव के जो ब्हजितों को तोड़ा जा रहा है पकानों को थोड़ा जा रहा है उसको बचाने के लिए उसको सेफ करने के लिए हम लोग यहां को प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि अप बॉल यहां इस्ञाम पर कियो आए हैं कि तरह का चल रहा है और मुसल्मानों को जिस सथरीके वहाँ पे घरों को चलाया गया मस्जिदों को चलाया वहाँ तोड़ फोड़ की गई और जिस तरह से रेलियों के अंदर खुले आम वहाँ पे सरकार लौर इन आर्डर को मेंटेन नहीं कर रही है हम डिमांड कर रहे हैं कि सरकार और जो इन्फोर्मेंस अथार्टीज हैं वो एक्शन ले और इन सब चीजों को रोके फॉरण और जिन लोगों ने इस तरह की जो किये हैं तोड़ फोड़ की है और जो सब कुछ किया है उसके खिलाफ फॉरण एक्शन ले यह हमारी डिमांड से यहां पर लोग यही अपील कर रहे हैं कि अमित शा की सरकार और उनकी होम मिनिस्ट्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने त्रीपुरा पर बिल्कुल साइलेंस मेंटेन किया हुआ है वो एक इसलामोफोबिक अप्रोच से इस मुद्दे को देख रहे हैं और उनकी चुपी वो तोड़े और जवाब दें कि आखिर पूरे स्केट में इस तरह का वाइलें आखिर क्यों होने दिया गया और इतना लंबा वो वाइलेंस क्यों चल रहा है उस पर अभी तक होम मिनिस्ट्री बिल्कुल सुप क्यों है त्रीपुरा में आपको बता दें कि पिछले एक हफ़ते से बहुत से मस्जित तोड़े गए हैं बहुत सी दुकाने जो हैं वो बैं समर्थन में हिंदूों की समर्थन में वहाँ पर राली शुरू हुई थी और वी एच पी और राइट विंग जो संगठन हैं दुत्वबादी संगठन उन्होंने वहाँ पर राली जिकाली थी जिसके बाद से नौत त्रीपुरा में यह हिंसा बढ़क रही है तो कम आं क्या तो मैंने यहां यहां पे त्रिपुरा पवन पे हम लोग प्रटेस्ट करने आए हैं कि लगातार जिस तरीके से पिछले एक हफते में त्रिपुरा के अलग-अलग जगाओं से खबर आ रही है, मस्जिद जलाने का जो मुसलिम शॉप ओनर्स है, उनको अटक करना, उनके दुकानों को वैंडलाइज करना, और सिलसिलवाद तरीके से इस देश में हम देख रहे हैं कि मुसल्मानों पे अटक बर रहा है, और कोई जस्टिस नहीं है, एक भी केस अभी तक नहीं सुनने में आया, जहां पर पुलिस आके रोकने की कोशिश की है, पूरा ये विच्पी विश्व हिंदु परिश्यत के गुंडों के द्वारा किया गया है, और लगातार लगातार आरसेस बीजेपी इसको इसको अटाक्स हो, और उसमें जो अटाक कर रहा है, उनको बाद में कोई पद सरकार में या मिनिस्ट्री में दिया जाए, और ये बिल्कुल स्टेट इंप्यूनिटी के साथ ये अटाक्स हो रहा है, और इसलिए हम लोग यहां पर कथा हुए, त्रिपुरा भवन से पहले ह में रोक लिया गया है, यहां पर त्रिपुरा भवन के बाहर आंदोलन जो है वो लोगों का चल रहा है, अम लगातार आपको सुना रहे हैं कि लोग क्या अपील कर रहे हैं, पर उसी के साथ साथ जो दिल्ली पुलीस है इन्हें त्रिपुरा भवन के सामने करेगा, अलग लगता का कानून बरेगा, बात करेगा, मगर मेन मुद्धा इन्से आपको क्या नहीं हो रहा है, महादी हैं पी दोसी है, एक भी ग्राफतार नहीं हुआ है, कहां कि लोग सरकार प्रिपुरा में चल रहे ही, सांप्रदाइक हिंसा के विरोध में यहां लोग उत्रे हुए हैं आज, पिछले एक हफते से त्रिपुरा में वाइलन्स चल रहा है और भी एचपी और बीजेपी से जुड़े हुए हिंदुत्ववारी संगठन अंटी मुस्लिम वाइलन्स को अनलीश कर रहे हैं यहां पर दिल्ली पुलीस इन्हें आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं तो वो बैरिकेंट के बाहर ही लोग यहां पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं और यहां प्रोटेस्ट कर देने वारे हैं और हिंदुस्तान के मुसल्मान कौन से किस के पर हमला कर रहे हैं और हम इसके खुलके बोलते हैं और दिल से बोलते हैं और नरेंद्र मोधी की सरकार इस्ला में है ऐसे यहाँ पर नारे लग रहे हैं लगातार दो वायर पर हम आपको अपडेट्स देते आए हैं कि त्रीपुरा में किस तरह की सिती बनी हुई है और किस तरह का यहाँ पर विरोध हो रहा है है हम आपको लगातार दिखा रहे हैं आज कि यहाँ पर students groups, activists और common जो नागरिक है जो परेशान है इस दरहा की जो सिथी बन चुकी है, कम्यूनल वाइलेंस की, कम्यूनल हेटरेट की, उसके लिए लोग यहां आए हैं. जो परेशान हैं.